सबसे famous show coffee with Karan का आठवां सीज़न शुरू हो चुका है और जिसमें सबसे पहले गेस्ट दीपिका और रणवीर है। दोनों ने अपनी केमिस्ट्री की हिस्ट्री बताई। बताया दीपिका ने कि किस तरीके से रामलीला मूवी में वो एंटर हुई, क्योंकि सबसे पहले वो हीरोइन के रूप में नहीं चूज़ थी। फिर बाद में हीरोइन के मना करने पर दीपिका ने साइन किया और फिर रणवीर से मुलाकात हुई और दोनों किस तरीके से करीब आए। पहले रणवीर को लेकर दीपिका सीरियस नहीं थी, पर रणवीर ने सोच लिया था कि शादी करनी है तो इसी क्वीन से करनी है और प्रपोज कर डाला। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bollywood के अक्सर कपल कॉफ़ी विद करण में आकर अपनी पर्सनल लाइफ शेयर करते हैं और जो कि काफ़ी एंटरटेनिंग है, क्योंकि लोगों को देखना पसंद है कि जिनको हम स्टार मानते हैं, जो एक्टर एक्ट्रेस सामने अपने किरदार में दिखते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ कैसी है, क्या उनके लव स्टोरी कैसे शेयर करते हैं। वही दीपिका और रणवीर जैसे ही कॉफ़ी विद करण में आए, उन्होंने एक दूसरे के डेट करने की स्टोरी बताई। करण जौहर ने कहा कि तुम दोनों को देखकर मुझे काफ़ी जेलस होता है, क्योंकि किस तरीके से तुम सोलमेट हो, एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते। मैं अभी भी सिंगल हूँ, भले ही मेरे बच्चे, मेरी माँ मेरे साथ है, पर मुझे भी लगता है कि सुबह शाम कोई हो मेरे साथ जिसको मैं इतना करीब फील करूँ, जो मेरे लिए मेरा सोलमेट हो। दीपिका और रणवीर इस बात पर खूब हंसे और कहा कि आप चाहो तो जल्द से जल्द मिंगल हो सकते हैं सिंगल से, आपकी खुद की इच्छा है कि आप क्या चाहते हो। वहीं रणवीर और दीपिका एक दूसरे को बहुत चाहते हैं। दीपिका के बाद रणवीर ने कहा कि मैंने तो सोच ही लिया था कि मुझे शादी करनी है तो दीपिका से ही करनी है और अगर ये नहीं मिली तो मैं शादी नहीं करूँगा। वहीं दीपिका ने कहा कि मैं पहले सीरियस नहीं थी, क्योंकि जस्ट कुछ समय पहले ही मेरे दो ब्रेकअप हुए थे और अब मैं रणवीर को सीरियस नहीं लेना चाहती थी, पर रणवीर ऐसा लग रहा था कि वो मेरे लिए काफ़ी सीरियस है और मेरे लिए कुछ भी कर सकता है और आखिरकार उसने कर दिखाया, मेरा दिल जीत ही लिया। थैंक यू दोस्तों।